A very special good evening to all of you, स्वागत है आपका हमारे चैनल study with अभीमान में आज मैं आप लोगों के लिए UP Polytechnic Interns Exam 2020 से related एक most important information लेकर आया हूँ तो चलिए फिर आज किस वीडियो को start करते हैं तो आपके Interns Exam के form fill up की date को एक बार फिर से बढ़ा दिया गया है तो UP Polytechnic की official website पर एक notification आज ही आया हुआ है मैं आपको पढ़के यहाँ पर बता देता हूँ जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ संयुक्त प्रवेस परिक्षा Polytechnic 2020 फिर इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है कि COVID-19 के दृस्तिगत जनहित को देखते हुए online आवेदन करने का अंतिम आउसर यानि अब आपके Farm Philip की date को एक बार यहाँ पर फिर से बढ़ा दिया गया है तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है कि आवेदन करने की प्रारंधिक्त थी 17 जून 2020 जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं और फिर यहाँ पर आवेदन करने की अंतिम्ति थी क्या लिखी हुए यहाँ पर लिखा हुए आवेदन करने की अंतिम्ति थी 21 जून 2020 यानि आप 17 जून 2020 से एक बार फिर से अपना आवेदन कर तकते हैं अगर अभी तक आपने अपने इंटरंस एक्जाम का फॉर्म फिल अप नहीं किया है तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है कि आवेदन करने की प्रारंभिक्ति 17 जून 2020 यानि 17 जून 2020 से आप एक बार फिर से अपना आवेदन कर सकते हैं तो अगर कोई ऐसा स्टुडेंट है जिसने अपने इंटरंस एक्जाम का फॉर्म फिल अप नहीं किया है तो वो एक बार फिर से अपना फॉर्म फिल अप कर सकता है जैसा कि आप देख सकते तो 17 जून से 21 जून तक आप अपने इंटरंस एक्जाम के फॉर्म को फिलप कर सकते हैं अगर अभी तक आप लोगों ने अपने इंटरंस एक्जाम का फॉर्म फिलप नहीं किया था तो आप लोगों को एक फिर से आउसर यहाँ पे दे दिया गया जैसा कि आप यहाँ पे दे देख सकते हैं फिर इसके बाद यहाँ पे लिखा है कि इस आउसर के पस्चात फॉर्म में सुधार है तू छात्रों को कोई आउसर नहीं मिलेगा अतहा आवेदन साउधानी पूर्वक करें ठीक है यानि यहाँ पे आप फॉर्म फिलप कर सकते हैं लेकिन फॉर्म फिलप में आप दोबारा करेक्शन नहीं करवा सकते हैं तो बहुत ही देख समझ के अपना फॉर्म फिलप कीजेगा ठीक है तो यही आज किस वीडियो में आप लोगों को बताना था तो जैसा कि आप नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि एड्मिट कार्ड ओफ इं अभी डेट के बारे में कुछ बताया नहीं गया है अगर आपके इंटरंस एक्जाम की डेट भी चेंज होती है तो मैं आप लोगों को इनफॉर्म कर दूँगा अभी के लिए इतना जान लीजिए कि जिन लोगों ने अभी तक अपना इंटरंस एक्जाम का फॉर्म फिलप नहीं किया है वो अपना form fill up कर सकते हैं इंटरंस एक्जाम की form fill up की date को बढ़ा दिया गया जसा कि आप देख सकते हैं तो आप UP Polytechnic की official website पे जा कर इस notification को चेक कर सकते हैं आज ही ये नया notification आया हुआ है तो यही आज किस वीडियो में आप लोगों को बताना था तो अगर आज किस वीडियो में कोई बात आपको नहीं समझ में आई हो तो आप मुस्से कमेंट करके पूछ सकते हैं और अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और साथी साथ तो आज की वीडियो में इतना ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स पूर वाचिंग